All right, hi everyone, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है अगर आप इस साल मास्टर्स में एडमिशन लेना चाहते हो। आप सिर्फ क्वालिफाइंग मार्क्स अचीव किए हो या फिर आपका एक डिसेंट GATE exam में रैंक है अंडर 2000 है, तो भी आपके पास क्या क्या अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल है। जस्ट क्वालिफाइंग मार्क्स में भी कुछ अपॉर्चुनिटीज है और आपका एक डिसेंट GATE exam में रैंक है तो भी आपके पास बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज है। तो मैं सारे डिस्कस करूंगा सारे ब्रांचेस के लिए। तो ये वीडियो FAQs के रिलेटेड होगा। ये फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस आपने WhatsApp में भी देखे होंगे बहुत सारे ग्रुप्स में, पर वहां पे जनरली रॉन्ग इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। सबसे पहला FAQ जो बहुत ज़्यादा कॉमन है, क्या मुझे MS में एडमिशन लेना चाहिए? MS तो बहुत ही रिसर्च ओरिएंटेड होता है, तो वहां पे मेरा प्लेसमेंट नहीं होता, हो सकता। तो इस क्वेश्चन को मैं आंसर करूंगा। सबसे पहले प्लेसमेंट को समझते हैं। MTech TA 2 साल का प्रोग्राम है, MTech RA 3 साल का प्रोग्राम है और MS 3 साल का प्रोग्राम है। तीनों प्रोग्राम्स में लास्ट ईयर में आपका प्लेसमेंट होगा। तो एक तरह से मैं बात कर सकता हूं, जब भी MTech TA placement में बैठेगा तभी उसने अपने प्रोजेक्ट पे जस्ट काम करना स्टार्ट किया होता है। और उसी जगह अगर मैं MS वालों की बात करूं या फिर MTech RA की बात करूं, तभी उन्होंने अपने प्रोजेक्ट पे बहुत ज़्यादा काम कर चुके हैं, क्योंकि वो फर्स्ट ईयर से ही अपने प्रोजेक्ट पे काम करना स्टार्ट करते हैं या फिर सेकेंड ईयर से ही अपने प्रोजेक्ट पे काम करना स्टार्ट करते हैं। तो थर्ड ईयर में आते आते जब ये उनका प्लेसमेंट का टाइम है, उन्होंने अच्छा खासा काम अपने रिसर्च वाले प्रोजेक्ट पे किया हुआ है। MTech TA ने भी प्रोजेक्ट्स किए होते हैं, पर वो कोर्स के ओरिएंटेड एक तरह से मिनी प्रोजेक्ट्स हम बात कर सकते हैं, एक मेजर प्रोजेक्ट नहीं किया होता। तो एक प्लेसमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं, जितने भी आर एंड डी जॉब्स निकलते हैं, आर एंड डी जॉब्स में MS या फिर MTech RA वालों को प्रिफर किया जाता है। हमें सिर्फ प्लेसमेंट लेने के बारे में नहीं सोचना है सर, हमें प्लेसमेंट मिल जाएगा। मतलब मैं आपको बताऊं, अगर आप आईआईटी या फिर किसी एनआईटी या फिर किसी अच्छे ट्रिपल IT में जाओगे या फिर किसी अच्छे प्रीमियर इंस्टीट्यूट में जाओगे, आपको प्लेसमेंट वहां पे मिल ही जाएगा। पर क्या आपको प्लेसमेंट मिलने के बाद क्या आप उस प्लेसमेंट को सस्टेन कर सकते हो या फिर आपका ले ऑफ हो जाएगा, वो टोटली डिपेंड करता है कि आपने mtech में क्या काम किया है। तो मैं आपसे ये एक्सपेक्ट नहीं करूंगा सर कि आप सिर्फ प्लेसमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से इस प्रोसेस में पार्टिसिपेट करो। ये 2 साल में आपको इतने अच्छे स्किल्स डेवलप करने होंगे कि आप एक फ्रेशर और एक mtech में डिफरेंशिएटिंग फैक्टर क्रिएट कर पाओ अपने कंपनी में जाके, तभी आपको आपका वो लॉस वो सह नहीं पाएगी कंपनी। तो ये मैं बहुत ही अच्छी तरीके से स्पेसिफाई करना चाहता हूं। अगर आप आर एंड डी जॉब्स के लिए ट्राई करना चाहते हो तो वहां पे MS प्रोग्राम सबसे बेस्ट हो सकता है।
तो जनरली लोग एमएस प्रोग्राम्स को बहुत अंडररेटेड रखते हैं, पर एमएस प्रोग्राम डेफिनेटली अच्छे हैं। बस यहाँ पे क्या लिमिटेशन होगा मैं आपको बताता हूँ। एमएस प्रोग्राम्स में आपका जो कोई प्रोजेक्ट है उसके हिसाब से आपको पाँच छह सब्जेक्ट चूज करने होते हैं। तो आपका पूरा कोर्स वर्क आपके रिसर्च के हिसाब से आपको चूज करना होता है। कोई प्रॉब्लम नहीं, अगर आपका प्रोजेक्ट अच्छा है, अगर आप किसी अच्छे प्रोफेसर के अंडर काम करने आ रहे हो, जैसे आईआईटी मद्रास में एनालॉग सर्किट्स में जो काम करने जाएंगे वो डेफिनेटली अच्छे प्रोजेक्ट्स पे काम करने आ रहे हैं, एनालॉग के रिस्पेक्ट में काम करने जा रहे हैं, तो उनका पूरा कोर्स वर्क एनालॉग वीएलएसआई के रिस्पेक्ट में होगा या फिर डिजिटल वीएलएसआई के रिस्पेक्ट में होगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो एमएस प्रोग्राम आप जहां पे भी ऑप्ट करोगे उसके बारे में आपको अच्छा खासा नॉलेज होना चाहिए सबसे पहले। अभी मैं MTech RA की बात करूंगा सर। MTech RA MTech TA से भी अच्छा है और एमएस प्रोग्राम से भी अच्छा है। क्यों अच्छा है मैं आपको बताता हूं। मैंने एमएस प्रोग्राम का क्या लिमिटेशन बताया था, यहां पे हमें सिर्फ छह सब्जेक्ट्स करने होते हैं जो भी हमारे प्रोजेक्ट के ओरिएंटेड हैं। और मैंने MTech TA का क्या बताया था कि यहाँ पे आपको 10-11 सब्जेक्ट्स करने होंगे, तो यहाँ पे आपको ज्यादा कोर्स करना पड़ता है। तो सेम आपको कोर्स वर्क MTech RA के लिए भी करना पड़ता है, आपको 10 या फिर 11 सब्जेक्ट्स करने ही होते हैं। तो आपके जो रिसर्च वाला जो आपको प्रोजेक्ट पे काम करना है एज ए आरए, वो काम के लिए आपको 10 या फिर 11 सब्जेक्ट्स की रिक्वायरमेंट होती ही नहीं है, आप वो 4-5 सब्जेक्ट्स में आपका हो जाता है। तो बाकी के आप 6 सब्जेक्ट्स जो आप चूज करोगे टोटली आपकी चॉइस बन जाती है। तो एक, एक तरह से आपको MTech TA का भी एडवांटेज मिला और आपको एक रिसर्च वाले प्रोजेक्ट पे भी काम करने का एडवांटेज मिला। तो आप आर एन डी जॉब्स भी बहुत आसानी से क्रैक कर सकते हो और नॉर्मल जॉब भी आप बहुत आसानी से क्रैक कर सकते हो जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट के रिलेटेड नहीं है। तो इस तरह से मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि आप MTech RA जहां कहीं है, स्पेसिफिकली अगर आईआईटी बॉम्बे की अगर मैं बात करूं तो आपको आईआईटी बॉम्बे का MTech RA बहुत ही सीरियसली लेना चाहिए। ये सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटी है क्योंकि यहाँ पे आप आर एन डी रोल्स के लिए भी बेस्ट सूटेड हो गए। इनफैक्ट मैंने अपने एचओडी से सुना है कि MTech RA ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर पाते हैं प्लेसमेंट में ओवर MTech TA, क्योंकि उनका आर एन डी प्रोफाइल भी दिखाई देता है रिज्यूमे में और उन्होंने कोर्स वर्क में भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स किए होते हैं। इस तरह से वो MTech TA से भी ह्यूज डिफरेंस क्रिएट कर पाते हैं placements में। तो मैं होप कर रहा हूँ सबसे पहला डाउट मैंने आंसर किया है। प्लेसमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से कोई डिफरेंशिएटिंग फैक्टर नहीं है, सबका प्लेसमेंट थर्ड ईयर में होगा, सबको प्लेसमेंट में बैठने का अपॉर्चुनिटी मिलेगा। बस हमें यह सोचना है कि प्लेसमेंट होने के बाद हमारा ले ऑफ नहीं होना चाहिए, हमें प्लेसमेंट सस्टेन करके रखना है लाइफ टाइम। तो इसलिए हमारे स्किल्स मैटर करेंगे। सिर्फ प्लेसमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से आईआईटी में मत जाओ क्योंकि आपको लग रहा है प्लेसमेंट मिल गया मतलब कहानी उधर ही खत्म हो गई, ऐसा नहीं है। प्लेसमेंट मिलने के बाद भी ले ऑफ हो सकता है, ये आपको समझ में आना चाहिए। अब मैं दूसरा फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है क्या मुझे आ, जो ये Non Core प्रोफाइल्स हैं, जैसे आप मैकेनिकल के हो, सिविल के हो, तो आप जनरली देखोगे कि वहाँ पे लोग MTech करना प्रीफर नहीं करते, स्पेसिफिकली सिविल में। मैकेनिकल में फिर भी डिज़ाइन सबसे बेस्ट स्पेशलाइजेशन हम ऐसा समझ सकते हैं, थर्मल भी सबसे अच्छी स्पेशलाइजेशन ऐसा हम समझ सकते हैं। पर अगर आप सिविल के हो तो आप स्ट्रक्चरल में जाने के बारे में सोच सकते हो। फिर भी वहाँ पे 75% प्लेसमेंट आईआईटी बॉम्बे जैसे इंस्टीट्यूट में देखा गया MTech में। तो आपको कौन से ऐसे स्पेशलाइजेशंस आप चूज कर सकते हो? तो मैं आपको ऐसे कुछ इंटरडिसिप्लिनरी ब्रांचेस बताऊंगा जो इसके बारे में आप सोच सकते हो। सबसे पहला ब्रांच जो आप सोच सकते हो वो है जियोमेटिक्स इंजीनियरिंग। यहाँ पे 100% प्लेसमेंट हुआ है सर, तो ये आपके लिए सबसे बेस्ट ब्रांच हो सकता है अगर आप आईआईटी बॉम्बे में मास्टर्स करना चाहते हो, या फिर किसी भी टॉप फाइव कॉलेजेस में से। टॉप फाइव कॉलेजेस कौन से मेरे लिए? IIT Bombay, IIT Madras, IIT Delhi, IIT Kanpur और आईआईटी खड़गपुर। तो ये टॉप फाइव कॉलेजेस से अगर आप मास्टर्स करना चाहते हो, या फिर आईएससी बैंगलोर भी आप समझ सकते हो, तो आप इन स्पेशलाइजेशंस के बारे में सोच सकते हो। जियोमेटिक्स इंजीनियरिंग के बारे में सोच सकते हो, इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग के बारे में सोच सकते हो, यहाँ पे भी हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट होता है। इवन आप एम एल ए आई के बारे में सोच सकते हो सर। एम एल ए आई में जाने के लिए आपको सिर्फ प्रोबेबिलिटी का नॉलेज होना चाहिए, स्टेटिस्टिक्स का नॉलेज होना चाहिए, लीनियर अलजेब्रा का नॉलेज होना चाहिए और थोड़ा बहुत आपको प्रोग्रामिंग आना चाहिए, जो आप अभी के अभी से लेके जो जुलाई का टाइम है वहां पे सीख सकते हो। आपका रिटन टेस्ट में प्रोबेबिलिटी और लीनियर अलजेब्रा टेस्ट किया जाएगा। वो प्रोग्रामर आप कितने अच्छे हो वो नहीं टेस्ट करेंगे, क्योंकि प्रोग्रामिंग स्किल सिर्फ रिक्वायर है ताकि आप जो भी अल्गोरिदम पढ़ोगे वो कोड करने के लिए, पर अल्गोरिदम समझने के लिए आपको प्रोबेबिलिटी थियरी आना चाहिए या फिर आपको लीनियर अलजेब्रा का नॉलेज होना चाहिए। तो इस तरह से कोई भी स्पेशलाइजेशन का इंसान एम एल ए आई में जा सकता है, चाहे आप केमिकल के हो, मैकेनिकल के हो, सिविल के हो, आप डेफिनेटली इस ब्रांच के बारे में सोच सकते हो, आपको कोई डिफिकल्टी नहीं होगा। अगर आप MTech TA में एडमिशन लेने के बारे में आपको थोड़ा डर लग रहा है, आप थ्री इयर्स मास्टर्स के बारे में सोच सकते हो, MTech RA के बारे में सोच सकते हो। एम एस थोड़ा डरावना हो सकता है आपके लिए, आप MTech RA के बारे में सोच सकते हो। MTech RA में आपको डेफिनेटली एडवांटेज मिलेगा। अभी मैं थर्ड एफएक्यू आंसर करना चाहता हूं, क्या मैं मास्टर्स में एडमिशन ले सकता हूं विदाउट GATE स्कोर? तो ये डेफिनेटली पॉसिबल है, पर उसका प्रोसेस थोड़ा डिफरेंट है। आईआईटीज के प्रोफेसर्स को बहुत सारे रिसर्च वाले प्रोजेक्ट्स पे काम करना होता है, पर उनको काम करने के लिए बच्चे नहीं मिल पाते। तो अगर आप एज ए प्रोजेक्ट असिस्टेंट वहां पे अप्रोच करते हो और आप वहां पे प्रोजेक्ट पे छः महीने या फिर सात महीने काम करते हो, तो आपका जनरली प्रोजेक्ट असिस्टेंट रोल छः महीने का होता है, ताकि जो भी बच्चे उन्हें पसंद आए उसे वो एमएस में कन्वर्ट कर सके। तो वहां पे आपका एक सेपरेट इंटरव्यू लिया जाएगा, आपका सिलेक्शन प्रोसीजर बहुत ही डिफरेंट होगा। तो ये होते हुए मैंने देखा है और ये डेफिनेटली पॉसिबल है, पर ये सबके साथ नहीं हो सकता या फिर ये इतना आसान रास्ता नहीं है, क्योंकि सबसे पहले प्रोजेक्ट असिस्टेंट का रोल मिलना ही सबसे आसान नहीं है।
तो डेफिनेटली MTech या फिर Ms without GATE score या फिर without top rank in GATE exam possible है आईआईटी से, पर उसके लिए आपको प्रोजेक्ट असिस्टेंट का रोल मिलना चाहिए सबसे पहले। वो आपको कैसे मिलेगा सर? अगर आपने कुछ प्रोजेक्ट्स किए, अगर आपने कुछ रेज्यूमे में अप-, अपने आप प्रोजेक्ट्स बता सकते हो और उस रेज्यूमे के साथ अपने किसी आईआईटी के प्रोफेसर को मेल कर सकते हो, जो भी आईआईटी का प्रोफेसर उसी प्रोजेक्ट के रिलेटेड कुछ काम कर रहा है या फिर उसी स्पेशलाइजेशन के रिलेटेड कुछ काम कर रहा है, तो डेफिनेटली वो आपको मेल बैक करेगा। तो वहाँ पे आपका एक सेपरेट इंटरव्यू होगा। अगर आप प्रोफेसर को इंप्रेस कर पाते हो, वहाँ पे आपको प्रोजेक्ट असिस्टेंट का जॉब रोल मिल सकता है और उससे भी आप आगे जाके एमएस में कन्वर्ट कर सकते हो। तो ये डेफिनेटली पॉसिबल है, पर उसके लिए आपको थोड़ा बहुत अपना रेज्यूमे पे अभी काम करना पड़ सकता है। तो इसके अलावा भी एक ऑप्शन है, जैसे कुछ कॉलेजेस में सेल्फ स्पॉन्सर्ड MTech प्रोग्राम होता है। जैसे आईआईटी हैदराबाद में सेल्फ स्पॉन्सर्ड MTech प्रोग्राम है, वहाँ पे आपका फीस थोड़ा ज़्यादा होता है और वहाँ पे भी रिटन टेस्ट इंटरव्यू लिया जाता है। पर हाल ही के कुछ सालों में मैं देखा है कि जब भी, क्योंकि इंटरव्यूअर के पास ज़्यादा टाइम होता नहीं है आपको जज करने के लिए, अगर आपने भी सब आंसर किए, किसी दूसरे स्टूडेंट ने भी सब आंसर किए, तो वापस से वो चेक कर लेते हैं कि आपका क्या GATE exam में रैंक है या फिर आपका क्या GATE exam में मार्क्स है। तो इस तरह से वो डिसीजन कभी-कभी GATE exam के रेस्पेक्ट में भी लेते हैं, जबकि वो प्रोग्राम सेल्फ स्पॉन्सर्ड है, वहाँ पे GATE exam की कोई रिक्वायरमेंट नहीं थी, क्योंकि एक तरह से टाई हो चुका है बच्चों में, तो वो डिसीजन इस तरह से लेते हैं। अगर मैं आपको प्योर बताऊं कि विदाउट GATE exam कैसे आप मास्टर्स कर सकते हो, तो एमएस प्रोग्राम सबसे बेस्ट है। प्रोजेक्ट असिस्टेंट बनो, छः महीने किसी प्रोफेसर को इंप्रेस करो और उसे एमएस में कन्वर्ट करो। तो आईआईटी में टोटली पावर आईआईटी के प्रोफेसर्स के पास होती है। IIT is all about IIT professor, ऐसा हम समझ सकते हैं। तो डेफिनेटली वो आपका प्रोजेक्ट असिस्टेंट का रोल एमएस में कन्वर्ट कर सकते हैं। अभी मैं फोर्थ, uh, एफएक्यू आंसर करूंगा, जो है अगर हम जस्ट क्वालिफाइंग मार्क्स अचीव किए तो हमारे पास क्या अच्छे अपॉर्चुनिटीज हो सकते हैं। अगर आप कंप्यूटर साइंस के हो, अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स के हो या फिर इलेक्ट्रिकल के हो, तो आपके पास बहुत सारे कॉलेजेस हैं, गवर्नमेंट कॉलेजेस, जहां से भी आप मास्टर्स करना प्रिफर कर सकते हो और आपका प्लेसमेंट हो सकता है, क्योंकि फर्स्ट ईयर में इंटर्नशिप होती है या फिर अपना मेजर प्रोजेक्ट आप किसी आईआईटी से भी जाके कर सकते हो। इस तरह से भी मैंने देखा है, कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग पुणे में मैंने ऐसे भी स्टूडेंट्स देखे हैं जिन्होंने अपना मेजर प्रोजेक्ट किसी आईआईटी के प्रोफेसर के साथ किया, आईआईटी खड़गपुर में जाके। उनके फर्स्ट ईयर में इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी आ जाती है, फर्स्ट ईयर में ही वो किसी कंपनी में प्री प्लेसमेंट ऑफर ले लेते हैं। तो ऐसे बहुत सारे कॉलेजेस हैं, स्टेट कॉलेजेस, जहाँ पे प्लेसमेंट हो सकता है जस्ट क्वालिफाइंग मार्क्स पे भी। पर उसके लिए भी आपको प्रोफाइल पे सबसे पहले काम करना होगा, ताकि जब भी इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी आए तभी आप वहां पे उसे क्रैक कर पाओ। अगर आप मास्टर्स में जाके काम करना स्टार्ट करोगे तभी आप इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी के लिए रेडी नहीं हो ना। तो अभी से आपको प्रोफाइल बिल्डिंग पे काम करना होगा। GATE exam खत्म हो गया, अभी आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करने कोई बोलेगा नहीं। अभी आपने क्या काम किया, आपके रिज्यूमे में क्या प्रोजेक्ट्स है वो देखे जाएंगे। तो आपको प्रॉपर तरीके से अभी प्रिपरेशन स्टार्ट करना है फॉर post GATE.
और अगर मैं इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल नहीं, मैकेनिकल सिविल की बात करूँ, जनरली इस ब्रांचेस में पीएसयू ज़्यादा डोमिनेटिंग है, गवर्नमेंट जॉब्स के लिए ज़्यादा जाने जाते हैं इंडिया में। अगर आप मास्टर्स करोगे तो डिज़ाइन या फिर स्ट्रक्चरल ब्रांचेस आपको आईआईटीज़ में नहीं मिलेंगे, और बाकी सारे ब्रांचेस में प्लेसमेंट उतना अच्छा नहीं होता है। सिविल में 75% प्लेसमेंट iit Bombay में देखा गया है, तो बाकी सारे इंस्टीट्यूट्स का तो मैं बात ही नहीं करना चाहता हूँ। तो एक तरह से इंडिया में मास्टर्स सिविल के लिए नहीं प्रीफर किया जा सकता, पर आप जर्मनी में मास्टर्स करने के बारे में सोच सकते हो। जर्मनी में आप दो यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पे आपका GATE स्कोर वैलिड है और आपको ट्यूशन फीस भी मिनिमम होगी या फिर ज़ीरो होगी एक तरह से, और आपको बैंक में अराउंड टेन लाख रुपीस दिखाने होंगे ताकि आपका वीज़ा अप्रूव हो सके। इवन ऐसे बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ हैं जर्मनी में जो आप जा सकते हो और वहाँ पे आपको ट्यूशन फीस सबसे मिनिमल होगी और आपको टेन लैक्स के अराउंड ही खर्चा होगा साल का, जो आप आसानी से कमा भी सकते हो वहाँ पे पार्ट टाइम जॉब करके भी। तो अगर आप मास्टर्स में इंटरेस्टेड हो, अगर आप प्लेसमेंट लाना चाहते हो मास्टर्स करके, तो आपके लिए जर्मनी सबसे बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। कोर कोर ब्रांचेस के लिए जर्मनी वेल नोन है। तो आप सिर्फ इंडिया में ही मास्टर्स करना है, इंडिया में ही मास्टर्स करना है, ऐसे मत रहो। कैसा है कि यही चाहते हैं कोचिंग वाले भी, ताकि वो हर साल आपको प्रैक्टिस करो प्रैक्टिस करो बोल के कोर्स भेज सके। तो अगर आप जर्मनी में इंटरेस्टेड हो, आप मास्टर्स करने में इंटरेस्टेड हो, जर्मनी में जा सकते हो, वहाँ पे मास्टर्स आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी हो सकती है। इवन इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स वाले भी जा सकते हैं, पर आपको इंडिया में सबसे पहले ट्राई करना चाहिए। मैकेनिकल और सिविल वाले डायरेक्टली जर्मनी में भी ट्राई कर सकते हैं। आपको प्रोफाइल पे थोड़ा बहुत काम करना पड़ेगा, आपको आईएलटीएस एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना हो सकता है। आईएलटीएस एग्जाम एक ऐसा एग्जाम है जो सारे कंट्रीज में लगभग एक्सेप्टेड है, सारी यूनिवर्सिटीज़ में। तो आईएलटीएस एग्जाम के लिए अगर आप प्रिपेयर करोगे, बहुत सारे अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ भी हम ट्राई कर सकते हैं। तो मैं ऐसे कुछ स्टूडेंट्स हैं जिन्हें गाइड कर रहा हूँ जर्मनी के लिए, अगर आप इंटरेस्टेड हो मुझे अप्रोच कर सकते हो कि एमएस अब्रॉड तो बहुत ही डिफरेंट प्रोसीजर है जो आप इतना अच्छी तरीके से शायद से वेल नोन नहीं होगे। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो जनरली आपके दिमाग में हो सकते हैं एमएस एडमिशन्स को लेके, MTech RA admission को लेके या फिर MTech टीए एडमिशन को लेके। सीओईपी पोर्टल में कैसे फॉर्म भरते हैं, किस तरह से कॉलेज कॉलेजेस चूज़ करते हैं, वो तो जनरली बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल है। ये टॉपिक पे दस वीडियोस आपको सिमिलर मिल जाएंगे, तो वो वीडियोस आप यूट्यूब से भी क्लैरिफाई कर दोगे। तो मैं ये कुछ इन्फॉर्मेशंस हैं जो आपको अच्छी तरीके से रीजनिंग के साथ नहीं आपके सामने रखे गए होंगे, तो मैंने ये रखा है आपके सामने। तो मैं होप कर रहा हूँ कि आपके सारे डाउट्स क्लियर है MTech admission को लेके, और आपके जो भी डाउट्स हैं आप मुझे WhatsApp करके भी पूछ सकते हो। और इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ। Till then bye.